Namaste everyone and welcome to our home. कल की व्लॉग में मैंने आपसे कहा था कि आज की जो व्लॉग है वो मेरा House Tour होने वाला है, तो ज़्यादा बातें नहीं करेंगे, बस मेरे घर पे चलते हैं फटाफट से। मैं हूँ सीमा और मैं रहती हूँ अभी मुंबई में, तो आ जाओ फटाफट से मेरे घर पे। लेकिन उससे पहले आप सबको thank you कहना चाहूँगी कि आप लोग अपना कीमती समय निकाल कर मेरे घर पे हमारा घर देखने आए। स्वागत है, आइए।
तो ये पहला दरवाज़ा है मेरे घर का और इसमें ये जो जालियाँ लगी है ना, ये इसलिए होती है कि आप दूसरे दरवाजे को खोल के देख सको कि कौन आया है। एंड ये है दूसरा दरवाज़ा जिस पे बहुत ही प्यार से सासू माँ ने स्वास्तिक बनाया है कि ताकि सब कुछ शुभ शुभ हो। और दिवाली में मैं ये शुभ लाभ लेके आई थी, तो ये भी मैंने यहाँ लगा रखे हैं। तो जो हम इंडियंस होते हैं ना, वो पहले दरवाजे से ही अपनी आस्था प्रकट करने लगते हैं भगवान के प्रति। एंड मैंने ये चीज़ मुंबई में देखी और मुझे बहुत अच्छा लगा कि हर दरवाजे के ऊपर भगवान जी होते हैं। और ये है एंट्रेंस। तो दरवाज़ा खोलते ही आपको एक पतली सी गैलरी दिखाई देगी एंड राइट हैंड साइड पे आपको एक दरवाज़ा दिखाई देगा जो कि वॉशरूम है। जी हाँ, अंदर आते ही आपको पहले ही अपना पेट खाली कर लेना है, क्योंकि यहाँ पे सीमा खिला खिला के पेट फुला देती है। आइए, दूसरा वाला जो दरवाज़ा है वो बाथरूम है। और ये जो एक कारपेट लगा रखा है ये इसलिए लगा रखा है ताकि यहाँ से और यहाँ से कोई भी गीले पैर लेके पूरे घर में कीचड़ ना करे। तो ये बहुत ही अच्छा मेरा पायदान है या कुछ भी कह लो आप, रग है, और इसे चार साल हो चुके हैं मेरे साथ। फिर थोड़ा सा आगे आएंगे तो यहाँ पे एक मिरर लगा हुआ है एंड यहाँ पे है वॉश बेसिन एंड उसके ऊपर है लाइट। यहाँ पे बंजारा मार्केट की सौ रुपये की एक ट्रे जो कि काम में नहीं आती थी, उसको मैंने फ़ोटो फ्रेम बना दिया। एंड वो होम सेंटर के फ़ोटो फ्रेम्स हैं जिनको मैंने इसमें आ, कुछ जुगाड़ करके लगा दिया है। अगर आपको पसंद आएगा तो मुझे बताना, मैं शेयर करूँगी। एंड इसके अंदर जो फ़ोटो है ना वो मुझे बहुत पसंद है। माता पिता और बच्चा बस उसके प्रेम को प्रदर्शित करती हैं, तो इसलिए मैंने चेंज नहीं करी। ज़रूरी थोड़ी है कि अपनी फ़ोटो लगाएँ। इस वॉश बेसिन के नीचे ये जो पाइप जा रही है मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती थी, तो इसको थोड़ा सा ध्यान डाइवर्ट करने के लिए मैंने यहाँ पे दो प्लांट्स रख दिए हैं, मनी प्लांट लगा दिए हैं। और वो जो नीचे का डब्बा देख रहे हो ना जिस पे रखी है, वो पोचे का डब्बा है, उसको ढक के जुगाड़ कर लिया है। अरे और एक पायदान ताकि यहाँ से भी कीचड़ ना हो। तो छोटी छोटी चीज़ों का ध्यान अगर हम रखते हैं ना तो घर बहुत साफ़ सुथरा रहता है। बस उसको हफ्ते में तीन चार दिन में एक बार सुखा देना चाहिए। तो हेलो गाइस, तो यहाँ से देखेंगे तो कुछ इस तरह से दिखती है मेरी गैलरी।
मेरी नहीं हमारी गैलरी, सॉरी मेरी <laughs> कहने के लिए हमारी गैलरी। सामने वाला दरवाज़ा मेरे नेबर का है और वो मेरा लिविंग रूम है एंड ये मेरा बेडरूम है जिसे अभी आपको दिखाऊंगी, लेकिन पहले दरवाज़ा बंद कर लेती हूँ। पूरा दरवाज़ा खोल के आ गई हूँ, पीछे से कोई आया तो पता ही नहीं चलेगा। अच्छा, तो दरवाज़ा बंद करते ही यहाँ आपको ये स्क्वायर सा कुछ दिखेगा। I don't know ये क्या है, लेकिन मैं तो यहाँ पे चप्पलें रखा करती हूँ। मुझे आज तक समझ नहीं आया कि ये है क्या। मैं तो पार्थ को बोलती हूँ तो एक ब्लैक बोर्ड भी है, उस पर चौक से लिख लिया कर। मैं चाहती हूँ कि ये जो एरिया है ना क्लीन रहे, क्योंकि देखो सामने किचन है, ये एक गैलरी है। दरवाज़ा बंद होने के बाद ये भी एक एज अ रूम he use होता है, तो चप्पलें पड़ी रहती हैं तो अच्छा नहीं लगता। और वो जो ऊपर आप देख रहे हो लाइट जल रही है ना, उसके ऊपर का हिस्सा जो है मैं अभी आपको दिखाती हूँ। पहले लाइट बंद कर देती हूँ क्योंकि यहाँ लाइट जलती है सिर्फ पाँच बजे से फिर रात भर। तो वो जो ऊपर का हिस्सा आप देख रहे हो उसमें कपड़े सुखाने के लिए बनाया गया है। यहाँ से यहाँ तक आप तार लगा सकते हो, क्योंकि मुंबई में कपड़े सुखाने की जगह नहीं होती है, गैलरी है, बट मैं ऐसा नहीं करती। मैं नहीं चाहती कि कब जब कभी कोई एंटर हो मेरे घर में उसके सर पे सलवार, पजामी या कुछ भी अटके। तो ये एरिया मुझे ऐसे ही साफ सुथरा पसंद है।
तो आइए अब ले चलती हूँ आपको हमारे लिविंग रूम की तरफ। वो कहते हैं ना हर घर कुछ कहता है, तो मेरा घर अब क्या कहता है ये तो आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे। मेरे लिए तो मेरा घर हमारी पर्सनैलिटी कहता है कि जैसे हम होते हैं वैसे ही हमारा घर झलकता है। तो बहुत ज़्यादा तड़क भड़क नहीं दिखेगी, बहुत ही सादगी से, बहुत ही कम रंगों के प्रयोग से मैंने अपने लिविंग रूम को सजाया है। और रियल प्लांट्स रखे हैं मिरर के आगे। बहुत ज़्यादा डिटेल अभी आपको नहीं दूंगी, बस जैसा रखा था ना वैसे ही दिखा रही हूँ, क्योंकि आप देख सकते हो ये वायर है, ये निशानी है कि मेरे हस्बैंड अभी अभी यहाँ पे चार्ज पे फ़ोन चार्ज करके गए हैं। और एक ये कान्हा जी है ना, ये मेरे किसी सब्सक्राइबर ने मेरे दूसरे वाले जो चैनल है ना वहाँ पे मुझे गिफ्ट भेजा था एंड मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद है। यहाँ मेरा पेन वगैरह सब ऐसे ही पड़ा है, तो मैंने कुछ शूट करने के लिए कुछ भी स्पेशल नहीं किया, जो जैसा है आपको वैसा ही दिखा रही हूँ, ऐसा ही रहता है। तो ये कुछ खजुराहो से मेरे हस्बैंड मेरे लिए और भाई जब गए थे तो वो वहाँ से ब्रास के कुछ आइटम ले आए थे। और यही नीम करोरी बाबा जिन्हें हम मानते हैं। और यहाँ पे कुछ होम सेंटर के आइटम्स रखे हुए हैं। बहुत ही कम सामान रखती हूँ मैं, अभी आपको देखेंगे तो पता चल जाएगा व्लॉग। एंड ये बुक आपको लास्ट व्लॉग में याद होगी कि रक्षाबंधन में मेरे भाई ने मुझे भेजी है। तो नीचे की साइड मैंने कोशिश की है कि गोल्डन सब चीज़ें रहें ताकि आँखों को अलग अलग रंगों से चुभन ना हो। तो बहुत ही कम रंगों के उपयोग से बना है ये मेरा छोटा सा आशियाना।
होप आपको पसंद आएगा। बहुत ज़्यादा छोटी छोटी डिटेल्स नहीं दे रही हूँ इस व्लॉग में, क्योंकि आज तो सिर्फ आप लोगों को अपने घर से रूबरू कराने जा रही हूँ, ताकि जब आप अगले बार व्लॉग्स में आएँ तो आपको सब पता रहे कि कहाँ क्या कैसा है। बाकी जब व्लॉग्स में देखेंगे तभी तो कमेंट कर करके पूछेंगे ना कि ये कहाँ से लाए, वो कहाँ से लाए, तो सब धीरे धीरे होगा। आज सिर्फ परिचय है, आज सिर्फ Home Tour है मेरे घर का। तो आइए अब ले चलती हूँ आपको अपने बेडरूम की तरफ। तो ये है हमारा बेडरूम, जहाँ पे ज़रूरत की हर एक चीज़ अवेलेबल है, जैसा कि हर बेडरूम में होता है। और ये एक सिटिंग कॉर्नर बना रखा है मैंने, ताकि जब कोई आए, अक्सर ऐसा होता है ना कि हर कोई आपके बेड में नहीं बैठना चाहता, तो उनके लिए एक सिटिंग कॉर्नर, और कभी-कभी खुद भी यूज़ कर लेते हैं। ये जो आपको टेबल पे तीनों ही चीज़ें दिखाई दे रही हैं, उनमें से दो चीज़ें नहीं होती हैं, बुक अक्सर मिलेंगी। और सामने बहुत बड़ी विंडो है, और सामने इस दीवार पे, बेड के ऊपर वाली दीवार पे कुछ हल्का फुल्का सा डेकोरेशन कर रखा है, क्योंकि अगेन मुझे बहुत ज़्यादा तड़क भड़क कलर्स पसंद नहीं है। कलर्स पसंद है लेकिन घर में नहीं, घर में सिर्फ सादगी पसंद है। जितना सादा घर होता है, जितना कम सामान होता है, मुझे उतना ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और ये जो हाथी महाराज है, ये दो हज़ार दस से मेरे सिरहाने पे हैं, टेबल लैंप है। और इसका लिंक नहीं मांगना क्योंकि ये मैंने किसी शॉप से लिए थे। तो वैसे भी ये Home Tour हो रहा है, मैं यहाँ पे <laughs> ऐसा कुछ भी लिंक विंक नहीं देने वाली। तो बस ये दिखा रही हूँ कि क्या मेरी पर्सनैलिटी है, मैं कैसी हूँ, ये सब आपको धीरे धीरे पता चले कि मैं बहुत ज़्यादा सादा सिंपल एक इंसान हूँ जो सादगी से रहना पसंद करता है। और शायद मेरे घर को देखकर आप हम लोगों का रहन सहन के बारे में जान पाएँ, ताकि जब आप व्लॉग्स में देखें तो फिर ये ना कहें कि ये ऐसा क्यों, वो वैसा क्यों। ये कारपेट यहाँ पे नहीं बिछता है, इसी कलर का कारपेट यहाँ पे बिछता है जिस कलर का सिटिंग कॉर्नर है। थोड़ा सा चेंज किया है अभी दो तीन दिन पहले। और यहाँ सामने भी एक विंडो है और वहाँ पे कुछ ओरिजिनल प्लांट्स लगे हुए हैं, मनी प्लांट वगैरह लगे हुए हैं। एंड यहाँ बैठकर मैं अपनी एडिटिंग किया करती हूँ। तो अक्सर मैं एडिटिंग यहीं बैठकर किया करती हूँ, मुझे बहुत अच्छा लगता है। दोनों तरफ से ठंडी हवा आ रही होती है, बगल में किचन है तो एक टांग किचन में जाके खाना बना लो फटाफट फटाफट, फिर यहीं बैठ जाओ। तो लिविंग रूम में मैं कम ही बैठा करती हूँ। तो बहुत ही सिंपल सादा सा ये है हमारा बेडरूम। होप आपको पसंद आया हो, और अगर कुछ भी पूछना हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना, मैं कोशिश करूँगी कि व्लॉग्स में उनके रिप्लाई करूँगी आपको। तो चलिए अब चलते हैं किचन की ओर, थोड़ा सा किचन भी देख लेते हैं। तो यहाँ से शुरू करती हूँ। सामने हमारा वैसा सामान रखा होता है जैसे ब्रश, टूथब्रश वगैरह, फिर पानी का वो फिल्टर है। एंड अगर आप ऐसे करके देखेंगे तो यहाँ बर्तन धोने का सिंक है और यहाँ पे टोकरी रखी हुई है और ये सब चीज़ें दिख रहा है आपको क्या है मतलब। और एक प्लांट यहाँ पे भी।
तो ये जो मेरा किचन टॉप है ये मैं बहुत खाली रखना पसंद करती हूँ ताकि काम करने में अच्छा लगे। ऊपर चाय से रिलेटेड चीज़ें हैं, सामने मंदिर है और ये जो नीचे का पोर्शन है यहाँ पे डोर्स नहीं लगे हुए थे जब हम आए थे, तो ये नीचे कुछ जैसा कि किचन होती है वैसे ही है। वो सब डिटेल में आपको दिखाऊंगी, आज सिर्फ टूर करा रही हूँ ना तो बस बता रही हूँ कि वहाँ पे बेडरूम है, यहाँ खाली सिलेंडर वगैरह रख लेते हैं। जब दरवाज़ा पूरा खुलता है तो और अच्छा लगता है, लेकिन अब क्या कर सकते हैं। यहाँ कुछ बैग्स रखे हुए हैं, ट्रेवल बैग्स, जब हम जाते हैं। ऊपर काफ़ी स्पेशियस है किचन जिसमें हम सामान रख सकते हैं। तो ये जो आप लकड़ी का वुडन का पूरा ये वो देख रहे हैं ना, बॉक्स सेल्फ जो भी कहते हैं, इसमें मेरी पूरी किचन है, यानी कि बर्तन है, हर एक चीज़ इसी में है, तो छुप जाता है। और अगर यहाँ से दिखाऊं तो ये देखो ये मंदिर है और अगेन आप पूरी किचन को यहाँ से देख सकते हैं। और वो रहा सामने का एरिया जहाँ से आपकी एंट्री हुई थी। तो ये है मेरा घर, होप आपको पसंद आया।
तो होप आपको मेरा घर पसंद आया हो। और घर पसंद आया है, इसमें क्या चीज़ आपको अलग लगी, क्या चीज़ आपको अच्छी नहीं लगी, क्या चीज़ आपको अच्छी लगी, तो प्लीज़ इसे कमेंट में लिख भेजना। और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको एक लाइक ज़रूर दीजिएगा। अगर शेयर करने जैसा कुछ लगता है तो प्लीज़ इसको शेयर भी कीजिएगा। और अगर मैं अच्छी लगती हूँ या इस घर से जुड़ना चाहते हैं या हमारी दिनचर्या देखना चाहते हैं कि हमारी दिनचर्या किस तरह की होती है, इस घर में मैं, मेरा छोटा बेटा छः साल का और मेरे हस्बैंड रहते हैं और बहुत सारे लोग आते जाते रहते हैं। तो उन सब से मिलने के लिए आपको हमें सब्सक्राइब करना पड़ेगा और देखनी पड़ेगी हमारी व्लॉग्स। होप आप हमारे संग बने रहेंगे एंड सब्सक्राइब करेंगे एंड ऑल नोटिफिकेशन पे ज़रूर क्लिक करना, वरना हमारी वीडियोस का आपको पता नहीं चलेगा। वो जो बेल बनी हुई होती है उस पर क्लिक करके ऑल पे भी क्लिक करना है, तभी हम आपके घर रोज़ आ पाएंगे, आप हमारे घर रोज़ आ पाएंगे। तो चलिए इस ब्लॉग को, इस House Tour को यहीं पे एंड करते हैं। मिलूंगी कल और एक नई दिनचर्या के साथ, तब तक नमस्ते एवरीवन।